तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, अगर मॉनेटरी टर्म्स की हैं तो आप इस तरह ये वाली ट्रांजेक्शन्स को आप मॉनेटरी टर्म्स में कर सकते हो। लेकिन अगर इस तरह से दिया है कि land 2000 metre, truck five, machine ten, raw material ten ton, तो आप इसको मॉनेटरी टर्म्स में नहीं एक्सप्रेस कर सकते। तो इस तरह की ट्रांजेक्शन्स जो होती हैं वो हमारी रिकॉर्ड नहीं होती क्योंकि ये फाइनेंशियल कैरेक्टर की नहीं है। इसी तरह से अगर क्लासीफाई करने की बात करते हैं तो क्लासीफाई का मतलब क्या है, क्लासीफाइंग सिमिलर नेचर की ट्रांजेक्शन को एक जगह पर आप जब रखते हो, जैसे कि लेजर का एग्जांपल ले लेते हैं, आप डिफरेंट लेजर बनाते हो, चाहे वो परचेज का है, सेल का है, सैलरी, एडवर्टीजमेंट, कमीशन, वेजेस, ठीक है, ये सारे क्या होता है, आप एक नेचर की ट्रांजेक्शन को एक जगह रखते हो। अगर परचेज की है तो वो परचेज के लेजर में जाता है, सेल की है वो सेल के लेजर में जाता है। तो इस तरह से क्लासीफाई कर देते हो, ग्रुप बना देते हो आप, ठीक है। तो क्या होता है क्लासिफिकेशन, क्या होता है क्लासिफिकेशन एक प्रोसेस है ग्रुपिंग करने का। किस चीज़ की ग्रुपिंग, ट्रांजेक्शन्स की। एक नेचर की जो ट्रांजेक्शन है वो एक प्लेस पर रखी जाती है, वही क्लासिफिकेशन होता है, ठीक है। उसमें एग्जांपल हमने ले लिया कि सेपरेट अकाउंट खोले जाते हैं, ठीक है, वो सेपरेट जो लेजर है, एक पर्सन का एक लेजर है, इसी तरह से एक एक्सपेंस का एक लेजर है, परचेज का एक लेजर है, सेल का एक लेजर है, सबके डिफरेंट डिफरेंट लेजर है। तो ग्रुप है, ट्रांजेक्शन्स का एक ग्रुप एक जगह पर हम एक्सप्रेस कर रहे हैं, इस तरह से हम क्लासीफाई करते हैं ट्रांजेक्शन्स को। इसी तरह से समराइज, समर, समराइजिंग का क्या मतलब है, समराइज करना मतलब प्रेजेंट करना, जो हमने क्लासीफाई करा था, जो हमने क्लासीफाई करा था, ग्रुप बनाया था ट्रांजेक्शन को, अब उन्हें प्रेजेंट करना। प्रेजेंट कैसे करोगे, ट्रायल, ट्रायल बैलेंस के रूप में। अब आप देखते हो कि ट्रायल बैलेंस के अंदर सबके लेजर के बैलेंसेज आते हैं, ठीक है, और फिर उस, उस ट्रायल बैलेंस के बेसिस पे क्या बनता है, ट्रेडिंग अकाउंट बनता है, पी एंड एल अकाउंट बनता है, और फिर हमारी बैलेंस शीट बनती है। तो आपको पता है कि ट्रायल बैलेंस से हमारा क्या बनता है, जब हमारा ट्रेडिंग बनता है तो ट्रेडिंग अकाउंट से ग्रॉस प्रॉफिट निकलता है, पी एंड एल से प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से हमारा नेट प्रॉफिट निकलता है, बैलेंस शीट से हमारा फाइनेंशियल पोजीशन का पता चलता है कि हमारी कितनी असेट्स हैं, कितनी लाइबिलिटीज़ हैं at the end of the year. तो हमें क्या होता है समराइज में कि प्रेजेंट करना क्लासीफाइड, जो भी क्लासीफाइड डेटा है उसको हम प्रेजेंट करते हैं इस तरह से कि वो अंडरस्टैंडेबल हो जाए या वो यूज़फुल हो जाए मैनेजमेंट के लिए और अदर यूज़र्स के लिए, ठीक है, मैनेजमेंट के लिए और अदर यूज़र्स के लिए। मैनेजमेंट कौन होता है, जो उसको अफेयर्स को मैनेज कर रहा है, ठीक है, बिजनेस को मैनेज कर रहा है। और यूज़र्स कौन होते हैं इसके, जैसे कि एम्प्लॉयज़ हो गए, ठीक है, इसके अलावा क्रेडिटर्स हो गए, या फिर हमारे बैंक्स हो गए जिनसे आप लोन वगैरह बिजनेस के लिए ले रहे हो, प्रोप्राइटर्स हो गए जो बिजनेस के ओनर्स हैं, ठीक है, मैनेजर्स। तो ये सब हमारे यूज़र्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट यूज़र्स हैं जो इंटरेस्टेड पार्टीज़ होती हैं, उनके पास जो है वो डेटा प्रेजेंट होना है ताकि वो उस चीज़ का को मतलब जो जो पार्टीज़ उसमें इंटरेस्टेड हैं उनके लिए वो अंडरस्टैंडेबल हो जाए इन्फॉर्मेशन। तो समराइज़ करना क्या है? समराइज़ एक ऐसी आर्ट है जिसमें क्लासीफाइड डेटा को, क्लासीफाइड डेटा कौन सा है? जो हमने ऊपर ग्रुप्स बनाए थे, लेजर बनाए थे, डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग नेचर की ट्रांजेक्शन को एक जगह पे रखा था, वो क्लासीफाई करने के बाद अब उन्हें प्रेजेंट करना, तो उस उसको प्रेजेंट करने को ही समराइज़ कहते हैं। प्रेजेंट इस तरह से करना कि सामने वाला उसको समझ जाए, और वो सामने वाला पर्सन कौन है? इंटरेस्टेड पार्टीज़, यूज़र्स। और यूज़र्स कौन है? जो हमारे बिजनेस को या तो रन कर रहे हैं, चला रहे हैं, या मैनेज कर रहे हैं, या फिर उसमें पैसे इन्वेस्ट किए हुए हैं, या फिर हमारे और भी पार्टीज़ होती हैं जैसे क्रेडिटर्स वगैरह, जिनका पैसा जो हमारे क्रेडिटर्स हैं या फिर हमारे एम्प्लॉयज़ जो हमारे लिए वर्क कर रहे हैं, उन्हें भी इंटरेस्ट होता है बिजनेस के लिए, उसकी पोजीशन जानने में कि वो बिजनेस ग्रो कर रहा है या वो डाउन हो रहा है, ठीक है। तो समराइज़ करना इस तरह से कि उसकी जो इंटरेस्टेड पार्टीज़ हैं वो उसको समझ सकें। फिर इंटरप्रेटे इंटरप्रेट करना रिजल्ट्स को, कैसे करते हैं इंटरप्रिटेशन रिजल्ट्स की? जैसे कि आपने बनाया profit and loss account, trading account, balance sheet, तो ये सारी चीज़ें हम क्यों बनाते हैं? ताकि जो हमारी इंटरेस्टेड पार्टीज़ हैं बिजनेस की, जैसे कि हमारे प्रोपराइटर्स हैं, मैनेजर्स हैं, बैंक, क्रेडिटर्स, एम्प्लॉयज़, उनको इसकी फुल इन्फॉर्मेशन मिल सके कि इसकी क्या प्रॉफिटेबिलिटी है, क्या इसका फाइनेंशियल पोजीशन है बिजनेस का, ठीक है। इस तरह से रिजल्ट्स को प्रेजेंट करना कि इनके जो यूज़र्स हैं इंटरेस्टेड, उनको इसकी प्रॉफिटेबिलिटी और फाइनेंशियल पोजीशन का पता चल सके। और लास्ट पॉइंट हमारा क्या है? कम्युनिकेशन, यानी कि कम्युनिकेट करना। कम्युनिकेटिंग क्या है इसकी अकाउंटिंग की लास्ट कैरेक्टरिस्टिक? कम्युनिकेटिंग, जिसमें क्या है कि आप इस तरह से फाइनेंशियल डेटा को यूज़र्स तक पहुंचाएंगे, ठीक है। अकाउंटिंग की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? अकाउंटिंग इस तरह से यूज़र्स तक फाइनेंशियल डेटा को पहुंचाता है कि यूज़र्स जो होते हैं, जो इसमें इंटरेस्टेड हैं, वो इसको एनालाइज कर लेते हैं अपनी नीड के अकॉर्डिंग, जिसको जैसे नीड होती है उसके अकॉर्डिंग वो उस इंफॉर्मेशन को, फाइनेंशियल डेटा को क्या करता है, अंडरस्टैंड कर लेता है, यूज़ कर लेता है। तो हमारी कैरेक्टरिस्टिक्स सारी क्या है ये अकाउंटिंग की, कि accounting kya hai, एक आर्ट है as well as science. Accounting is an art as well as science, ठीक है, फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक। सेकंड क्या है, accounting records financial transaction only. Accounting में क्या होता है, फाइनेंशियल नेचर की ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड होती है। थर्ड होता है हमारा recording in terms of money, money की टर्म्स में ही फाइन ये ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड होती है। फोर्थ हमारा है क्लासीफाइंग, ग्रुप्स बनाते हैं हम, डिफरेंट डिफरेंट लेजर बनाते हैं और एक नेचर की ट्रांजेक्शन को एक जगह पे रखने को जो प्रोसेस है वो क्लासीफाई होता है। समराइज़ करना मतलब कि क्लासीफाइड डेटा को प्रेजेंट करना उसके इंटरेस्टेड पार्टीज़ के लिए इस तरह से कि वो उसको समझ पाएँ। और इंटरप्रेट करना रिजल्ट्स को, प्रेजेंट अगेन वही कि उस तरह से प्रेजेंट करना, जैसे कि एग्जांपल आप ले सकते हैं ट्रेडिंग पी एंड एल और बैलेंस शीट से, इस तरह से इसको प्रेजेंट करना कि इंटरेस्टेड पार्टीज़ उसको अंडरस्टैंड कर सकें, उसकी प्रॉफिटेबिलिटी और फाइनेंशियल पोजीशन को जान सकें। और लास्ट पॉइंट है कम्युनिकेटिंग। कम्युनिकेटिंग कम्युनिकेटिंग में क्या है, कम्युनिकेशन एक ऐसा फाइनेंशियल डेटा का जिसमें यूजर्स उसको एनालाइज कर पाएँ अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग। तो I hope थोड़ा इसको समझ लेना, अपने आप भी पढ़ लेना। थ्योरी है तो थ्योरी तो थोड़ा देर से ही समझ में आती है, लेकिन जिनको न्यूमेरिकल आ गए वो उनके लिए थ्योरी थोड़ा और आसान हो जाएगी, क्योंकि इसमें अगेन वही है कि अकाउंटिंग होता क्या है। अकाउंटिंग में हम फाइनेंशियल पोजीशन जानते हैं और प्रॉफिट और लॉस का पता लगाते हैं, और उसमें क्या होता है, उसमें हमारी पता चलता है इन सारी चीज़ों का, साथ साथ हमारी जो ट्रांजेक्शन्स होती है मॉनेटरी नेचर की होती है और एक सिस्टमेटिक वे में होती है।